नमस्कार, आप देख रहे हैं इकोनॉमी का हिसाब किताब और मैं हूं Aunindyo Chakravarty. कल सोशल मीडिया पर एक ट्रेंड चला था, वो है राष्ट्रीय बेरोजगार दिवस, हैशटैग राष्ट्रीय बेरोजगार दिवस और साथ में अंग्रेजी में हैशटैग नेशनल Unemployment Day. और आप जानते हैं, जो भी सोशल मीडिया को थोड़ा बहुत समझते हैं कि ऐसे जो ट्रेंड होते हैं, ट्विटर के ट्रेंड वगैरह होते हैं, इसमें कितना असली है कितना फेक ट्वीट है इसको पता करना बहुत मुश्किल है। लेकिन जिन लोगों ने भी ये ट्रेंड चलाया हो, हो सकता है उसमें बहुत सारे बॉट है, बहुत सारे पेड ट्वीट है, लेकिन वो एक सच्चाई को आपके सामने ला रहे थे जो कोई भी मीडिया वाला सामने नहीं लाएगा। और वो ये है कि हमारे देश में कोविड से भी बड़ा जो महामारी है वो है बेरोजगारी की महामारी। और ये कोविड के चलते नहीं हुआ है। आज लोग कहेंगे कि ठीक है, कोविड के चलते जो बेरोजगारी बढ़ी है वो दो तीन महीने में ठीक हो जाएगी जब इकोनॉमी वापस पटरी पर उतर आएगी, लेकिन यही नहीं, ऐसी बात नहीं है। कोविड के पहले से भी ये बेरोजगारी की महामारी चल रही है। और शायद आप जो ये वीडियो देख रहे हैं, आप में से भी बहुत ऐसे होंगे जिनकी नौकरी चली गई हो, पहले थी, या आप नौकरी ढूंढ रहे हैं, यंग लोग हैं लेकिन आपको नौकरी नहीं मिल रही है। आप ये ज़रूर देखिएगा वीडियो, क्योंकि आपको पता चलेगा नौकरी मिलना उतना आसान नहीं है, ये कोविड की बात नहीं है। और उसी का हिसाब लगाएंगे आज के इस एपिसोड में। Lockdown के महीनों में आपने देखा होगा कि लाखों के तादाद में जितने भी माइग्रेंट लेबरर हैं, जो गांव से आकर हमारे शहरों में काम करते हैं, वो अपने घर वापस गए। तो हमको लगा था कि देखिए कि ये जो गरीब लोग हैं इनकी नौकरी तो जा रही है। एक चीज़ लोगों को समझ नहीं आई कि सबसे ज़्यादा नौकरियां जो जाएगी वो सिर्फ गरीबों की नहीं, सिर्फ मजदूर क्लास की नहीं, सबसे ज़्यादा नौकरियां जाएंगी तो मिडिल क्लास की जाएगी। और अब ये डेटा हमारे सामने बार-बार आ रहा है और अब ये भी पता चल रहा है कि जिसको हम वाइट कॉलर जॉब्स कहते हैं, जो अच्छी नौकरियां हैं, अच्छी खासी उसमें सैलरी मिलती है, वो स्टेबल होती है, सुरक्षित होती है, वो नौकरी तुरंत चली नहीं जाती है। खैर कॉन्ट्रैक्ट में होती है तो चली भी जाती है, जैसे हमने अभी कोविड में देखा है, वो भी बहुत बुरी तरह से गिरी है Covid 19 के चलते। और ये नौकरियां किन को मिलती है? ज़्यादातर ग्रेजुएट लोगों को मिलती है। उस डेटा पे आने से पहले मैं सबसे पहले लेता हूं CMIE का डेटा। CMIE का डेटा मैं क्यों लेता हूं हर वक्त? CMIE का डेटा इसलिए लेता हूं कि CMIE हर हफ्ते आ, कितने लोगों के पास रोजगार है, कितने लोग बेरोजगार है, इसका सर्वे करती है, हर हफ्ते करती है और हर महीने में उसका डेटा सामने आता है, कलेक्ट करके हर हफ्ते भी आता है और उसके बाद हर चार महीने में काफ़ी सारा डिटेल में ये डेटा सामने पेश करती है CMIE. तो मैं डेटा ले रहा हूँ Covid 19 वाले पीरियड की नहीं, सबसे पहले मैं डेटा लूँगा Covid 19 से पहले के पीरियड की। हाँ, इस डेटा में CMIE के एक महीने आपको मिलेगा, एक महीना आपको मिलेगा जिसमें Lockdown था, वो है अप्रैल का। लेकिन औसतन इसमें तीन महीने जो है, चार में से तीन महीने Covid 19 के Lockdown से पहले के हैं, जनवरी से अप्रैल 2020 का डेटा। अगर हम CMIE का अनुमान देखें तो CMIE कहता है कि लगभग 10 करोड़ ऐसे हमारे देश में लोग हैं जो ग्रेजुएट या ग्रेजुएट से ज़्यादा पढ़ चुके हैं। सारे यंग नहीं हैं, बहुत तो ऐसे होंगे कि ग्रेजुएशन उन्होंने 30 साल पहले की हो, तो ये भी हमारे यहाँ पे हैं, लोग हैं। तो ये सारा मिलाकर अगर हम देखें तो लगभग दस करोड़ ऐसे लोग हैं। इनमें से काम करने वाले या काम चाहने वाले लोग लगभग 6 करोड़ 40 लाख है। तो इनमें कौन है जिनके पास नौकरी है, जो नौकरी ढूंढ रहे हैं और जो अभी नौकरी नहीं ढूंढ रहे हैं लेकिन अगर मिल जाए तो करना चाहते हैं, नौकरी करना चाहते हैं। ये तीन कैटेगरी को हम लेते हैं जिसको CMIE कहता है greater labour force. Greater labour force, जो नौकरी कर रहे हैं, जो नौकरी ढूंढ रहे हैं और जो नौकरी करना चाहते हैं लेकिन इस वक्त नौकरी नहीं ढूंढ रहे। क्योंकि बहुत लोग ऐसे भी होते हैं जो नौकरी नहीं करना चाहते हैं, बहुत लोग होते हैं जो पढ़ रहे होंगे, अभी भी पढ़ रहे होंगे, बहुत लोग रिटायर हो चुके होंगे, बहुत लोग ऐसे होंगे जो घर पे रहते हैं, बहुत पैसे हैं, या घर संभालती हैं, गृहिणियां हैं जो घर का काम करती है जिसके लिए उनको पैसे नहीं मिलते लेकिन उतना ही काम है जितना बाहर जाके करना पड़ता है। खैर, ऐसे अगर हम देखें तो ग्रेजुएट जो मैं 10 करोड़ की बात कर रहा था उनमें से लगभग 6 करोड़ 40 लाख ऐसे लोग हैं जो काम ढूंढ रहे हैं, काम करना चाहते हैं या काम कर रहे हैं। लेकिन काम कितने को के पास था जनवरी से अप्रैल, यानी कि ज़्यादातर इसमें Covid 19 से पहले की बात है, काम था सिर्फ 5 करोड़ 20 लाख लोगों के पास। यानी 1 करोड़ 20 लाख लोग ऐसे थे जो ग्रेजुएट थे, काम ढूंढ रहे थे, लेकिन उनके पास काम नहीं था, नौकरी नहीं थी। यानी हर पांच में से एक, 19%, लगभग पांच में से एक, पांच जो नौकरी करने करना चाहता है ऐसा ग्रेजुएट, उनमें से एक के पास नौकरी नहीं थी। आप कहेंगे पांच में से एक ज़्यादा कितना होता है? बहुत ज़्यादा होता है। पांच में से अगर 100 में से 20, 19, 20 लोगों के पास नौकरी नहीं है, उनका घर चलाना मुश्किल है। खैर, जैसे मैंने कहा कि ये सारे ऐसे नहीं हैं जो यंग लोग हैं, लेकिन ज़्यादातर जो बेरोज़गार होंगे, एक लाख बीस, एक करोड़ बीस लाख जो बेरोज़गार थे, जो नौकरी ढूंढ रहे थे या नौकरी करना चाहते थे ऐसे लोग, उनमें से ज़्यादातर मैं अंदाजे से कह सकता हूँ कि यंग लोग होंगे। क्यों? क्योंकि आप देखिए कि जब आप कॉलेज से निकलते हैं, ग्रेजुएशन अंडर ग्रेजुएट कोर्स ख़त्म करके, आपकी उम्र होती है यही कोई 20-21 साल के आसपास। 21 से 24 के बीच क्या होता है, ज़्यादातर क्या होता है, लोग पहले 2-3 साल में कहते हैं कि मैं तो वही नौकरी करूंगा जो अच्छी नौकरी हो, मेरे लायक नौकरी हो, ऐसे वैसी नौकरी नहीं लूँगा। बहुत सारे आप इंटरव्यू में जाते हैं, आपको नहीं मिलता है। बहुत सारे जहाँ पे कहीं पे जॉब ऑफर आता है तो वो नौकरी ठीक नहीं लगती है आपको, उसका स्टेटस कम होता है या उसमें सैलरी कम होती है, तो आप लेना नहीं चाहते ऐसी नौकरी। जब तक आप 25 साल के आसपास हो जाते हैं तो घर वाले आ, का प्रेशर बनता है। मैं ज़्यादातर ये आ, लड़कों की बात कर रहा हूँ क्योंकि हमारे देश में पार्टिसिपेशन, लेबर पार्टिसिपेशन आदमियों में ज़्यादा है, औरतों में कम है। खैर, इसमें लड़कियां भी शामिल है। शादी का प्रेशर बढ़ जाता है, घर वाले कहने लगते हैं कि 25 साल के हो गए हो, शादी कर लो, अब सेटल हो जाओ। भैया नौकरी तो नौकरी होती है, कुछ भी मिल जाए कर लो, थोड़ा बहुत कॉम्प्रोमाइज़ करना पड़ता है। आप भी सोचते हैं कि चलिए बेस्ट नौकरी जो मैं चाहता था वो तो नहीं मिले, लेकिन ये वाली नौकरी ठीक ही है, ले ही लेता हूँ, 2 साल कर लूँगा और उसके बाद जो नौकरी मैं चाहता हूँ उसमें शिफ्ट हो जाऊँगा। खैर, तीस साल के हो जाते हैं आप, नौकरी नहीं मिलती, तब क्या होता है, आप कहते हैं भैया कोई भी नौकरी आ जाए ले लो, क्योंकि घर दिन घर पे खिटपिट खिटपिट कि तीस साल का हो गया है या हो गई है, या तो शादी कर लो या सेटल हो जाए, या कभी-कभी आप शादी भी कर लेते हो, आपके बच्चे भी हो जाते हैं, आपके पास कोई स्थायी नौकरी नहीं होती है। ऐसा भी बहुत सारे केस में होता है हमारे देश में। तीस साल के आसपास आकर आप कहते हो जो भी नौकरी मिल जाए, नौकरी नौकरी होती है, थोड़ा बहुत पैसा तो आ रहा है, ले ही लो। इसी को अगर हम CMIE का डेटा देखें तो बिल्कुल वैसा ही आपको दिखेगा, क्योंकि वही मैं अप्रैल से सॉरी जनवरी से अप्रैल का डेटा मैं ले रहा हूं और आप देखेंगे कि 21 से 24 साल की जो उम्र वाले हैं उनमें जो लोग काम करना चाहते हैं, काम ढूंढ रहे हैं या काम है जिनके पास, उनमें बावन प्रतिशत बावन प्रतिशत लोगों के पास नौकरी नहीं है। बावन प्रतिशत युवा, यानी कि दो में से एक के पास नौकरी नहीं है जो 21 से 24 साल के हैं। नौकरी या काम नहीं है, रोजगार नहीं है। वही अगर हम 25 से 29 में जाते हैं तो वो लेवल जाकर 22 प्रतिशत में गिर जाता है, यानी कि 100 में से 22 के पास काम नहीं होता है युवा जो 25 से 29 के आसपास है। ये मैं जनवरी से अप्रैल, ज़्यादातर Covid 19 से पहले की बात कर रहा हूँ।
रेट कम है लेकिन अभी भी एम्प्लॉयमेंट Unemployment रेट बहुत ज़्यादा है, बेरोजगारी दर 22% बहुत ज़्यादा होता है। जब हम 30 से 35, 30 से 34 के बीच में आ जाते हैं तो क्या होता है, वही रेट उतरकर 13% पे आ जाता है। इसमें बेरोजगारी दर में मैं वो भी ले रहा हूं जो नौकरी ढूंढ नहीं रहे लेकिन करना चाहते, इस वक्त नहीं ढूंढ रहे लेकिन करना चाहते। खैर 13% भी बहुत ज़्यादा है लेकिन फिर भी वो बावन प्रतिशत से तो कम है ना। तो आप देख रहे हैं वही हो रहा है, 30 के आसपास जाने के बाद लोग कोई भी नौकरी ले लेते हैं और उसके बाद 35 से 59, आप जानते हैं 60 पर ज़्यादातर लोग रिटायर कर जाते हैं, 35 से 59 एज के बीच में जो Unemployment रेट है वो आप देखेंगे कि लगभग 10 से 12 प्रतिशत के आसपास सेटल हो जाता है। तो यंग जो है, युवा जो हैं, उनमें सबसे ज़्यादा बेरोजगारी दर है, जिसको CMIE ग्रेटर Unemployment रेट कहती है, बावन प्रतिशत के आसपास था। लेकिन Covid 19 के चलते क्या हुआ, Covid 19 के चलते ये और भी बुरा हो गया है, क्योंकि जो हम देखते हैं 21 साल से 29 साल के एज ग्रुप में जो लोग हैं, अप्रैल से जुलाई के बीच उनकी नौकरियां 9% घट गई है। मैंने आपको बताया कि इस एज ग्रुप में आप देखिए 21 से 24 तक बावन प्रतिशत बेरोजगारी है और 25 से 29 तक आप जाएंगे तो 22% बेरोजगारी है। इन्हीं लोगों में और भी रोजगार के अवसर कम हो गए, नौकरियां या रोजगार 9% इसमें और भी घट गया है Covid 19 के चलते। तो आप अगर ग्रेजुएट होकर बैठे हुए हैं तो आप समझ लिए नौकरी मिलना, कोई अच्छी नौकरी मिलना, वाइट कॉलर नौकरी मिलना और भी मुश्किल है। वाइट कॉलर नौकरियों में अगर ले ले तो Covid 19 के बीच में वाइट कॉलर नौकरियां बहुत तेजी से गिरी है। वही जनवरी से अप्रैल 2020 का अगर हम डेटा देखें CMIE का, तो हमारे देश में लगभग एक करोड़ इक्यासी लाख वाइट कॉलर, यानी कि जो बाबू की नौकरी होती है, मैनेजर की नौकरी होती है, इंजीनियर, डॉक्टर, फिजिशियन, इस टाइप के सेल्स एग्जीक्यूटिव, इन टाइप के जो नौकरी होते हैं वो लगभग एक करोड़ इक्यासी लाख थे जनवरी से अप्रैल 2020 में। मतलब कोविड का एक महीना, बाकी तीन कोविड से पहले का। कोविड के बाद ये गिरकर एक लाख, एक करोड़ बाईस लाख पर आ गया है, एक करोड़ बाईस लाख, यानी कि 33% घट गया है। तीन जिनके पास ऐसी अच्छी नौकरी थी, अच्छे पे सैलरी वाली नौकरी थी, जो वाइट कॉलर जॉब है ऐसे थे तीन, उनमें से एक की नौकरी चली गई है, घट गई है नौकरी ऐसी एक भी, तीन में से एक की। आप सोच लीजिए कितने ज़्यादा है। 100 ऐसे नौकरी करने वाले में से 33 की नौकरी चली गई है हमारे देश में, जो अच्छी नौकरियां हैं Covid 19 के चलते। अब आप देखिए कि क्या ये आ, इसको अगर हम 4 साल पहले की तुलना ले लें, क्योंकि ये जो CMIE का डेटा है 2016 के जनवरी से हमें ये डेटा मिलता है जब से ये सर्वे स्टार्ट हुआ है। 4 साल पहले जनवरी से अप्रैल 2016 में एक करोड़ पच्चीस लाख ऐसी नौकरियां थी, तो अब जाकर एक करोड़ इक्कीस लाख पर उतर रही है, यानी कि चार साल से भी पहले की तुलना करें तो दो प्रतिशत कम हो गई है। अब आप देख लीजिए कि इन चार साल में कितने सारे ग्रेजुएट जुड़ गए हैं। आप जानते हैं ज़्यादातर जो व्हाइट कॉलर नौकरियां मिलती हैं या तो ग्रेजुएट या पोस्ट ग्रेजुएट या कोई वोकेशनल डिप्लोमा कोर्स के बाद ही मिलती है, ऐसे सीधा नहीं मिल जाती। तो व्हाइट कॉलर अच्छी नौकरियां कम हो गई हैं चार साल पहले से भी, लेकिन कितने सारे लोग जुड़ गए। हाँ, जो सरकार के समर्थक है वो कहेंगे, क्योंकि सरकार भी खुद कहती है कि आप स्वरोजगार कीजिए, नौकरी मत, हम नहीं दे सकते, आप नौकरी क्यों ढूंढते, स्वरोजगार कीजिए, मेहनत कीजिए, सेल्फ एम्प्लॉयड बनिए, बिजनेस कीजिए। लेकिन आज की युवा क्यों नहीं चाहती है? क्योंकि सरकार की के अपने आंकड़े आप ले लीजिए, 2018-19 के जो आंकड़े हैं, 2018-19 में स्वरोजगार करने वाले किसी व्यक्ति का मासिक आय औसतन 8,400 रुपये से कम था, 8,400 रुपये। वही अगर हम रेगुलर नौकरी, सैलरीड जॉब, जो सिक्योर जॉब है, उसका तुलना करें 2018-19 में, तो वो 26,000 मासिक आय थी, तो तीन गुना ज़्यादा। तो आप समझ लीजिए ना, स्वरोजगार कौन करेगा जब हम जानते हैं कि रोजगार, स्वरोजगार से औसतन आय आपकी तीन गुना कम होने वाली है। अगर हम टॉप लेवल पर भी देख ले तो ज़्यादातर जो स्वरोजगार करते हैं, पचानवे प्रतिशत से ज़्यादा जो स्वरोजगार करते हैं हमारे देश में, वो खुद अकेले काम करते हैं, वो किसी को एम्प्लॉय नहीं करते। सिर्फ एक दो प्रतिशत ऐसे होंगे जो किसी को और को भी एम्प्लॉय करते हैं, यानी कि जिसको हम बिजनेस वाला सोचते हैं ना, वो बहुत कम है। सौ में से दो ऐसे होंगे जो बिजनेस वाले हैं, जो स्वरोजगार करने वाले हैं। बाकी सब वही होते हैं जो कहीं पे खोमचा लगाकर कुछ पकौड़े बेच रहे हैं। तो इसीलिए आप समझ रहे हैं कि देश की युवा नौकरी क्यों मांग रही है, देश के युवा रोजगार के अवसर क्यों मांग रही है। लेकिन आप आवाज़ अपनी बुलंद नहीं कर पा रहे हैं। आपकी आवाज़ ट्विटर के वही ट्रेंड में सिमट जा रही है। वो ट्रेंड असली भी है या नहीं कोई नहीं जानता। कोई विपक्ष की दल बॉट या जिसको पेड ट्वीट करवा के एक ही आदमी सौ ट्वीट करके ये ट्रेंड बन रहा है नहीं, कोई नहीं जानता, कोई जानने की बात भी नहीं है। क्योंकि जो सवाल उठाने, जिनको सवाल उठाना चाहिए, जो कि है नेशनल मीडिया, वो क्या उठा रही है सवाल, वो किससे सवाल कर रही है? वो सवाल उठा रही है कि सलमान कहाँ है, कहाँ है सलमान, ये सवाल उठा रही है ना। आप भी बैठ के देख रहे हैं। वो सवाल तो उनको उठाना चाहिए था कि रोजगार कहाँ है, कहाँ है रोजगार, लेकिन ये सवाल मीडिया नहीं उठाएगी। आप भी उनको उठाने के लिए मजबूर नहीं करेंगे, आप जाकर वही मीडिया देखते रहेंगे। हमारे जैसे वीडियो आप देखकर भूल भी जाएंगे। फिर आप बैठिए घर पे, वही रिया, कंगना, हिंदू मुस्लिम, देखिए आपकी नौकरी मिलने से तो रही भाई।